हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की video RBSE board class 12th English compulsory के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है अर्धवार्षिक परीक्षा हेतु English compulsory का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर और साथ में इसकी Answer key। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोज़ अगर आप चाह रहे हो तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, आज झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के अंदर English compulsory का पेपर हुआ था class 12th के लिए, तो ये पेपर आपके सामने रख रहा हूँ और साथ में इसकी Answer key भी रख रहा हूँ। स्टूडेंट्स, बताना चाहूँगा ये जो क्वेश्चन पेपर आज जो आपको देखने को मिला है ये ब्लूप्रिंट पे आधारित नहीं था। तो आपको जो तैयारी करनी है एनुअल एग्ज़ाम की वो ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग करनी है। इसमें जो ब्लूप्रिंट था उस हिसाब से बिल्कुल भी नहीं पूछा गया है। सबसे पहले बात करें ये जो क्वेश्चन आंसर है, इसके जो ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये जो स्टोरी वाली बुक है उससे ही छः क्वेश्चंस पूछे जाएँगे एनुअल एग्ज़ाम में, जबकि यहाँ पर दोनों बुक से यानी कि मिलाकर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। और साथ में एक्सप्लेनेशन की पूछे तो एक्सप्लेनेशन तो इस क्वेश्चन पेपर में पूछा ही नहीं गया है। तो आपको एनुअल एग्ज़ाम के लिए जो भी तैयारी करे तो अपना जो ब्लूप्रिंट है उस ब्लूप्रिंट को ध्यान में रखते हुए करना है। तो English compulsory का ब्लूप्रिंट ऑलरेडी मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, आप वहाँ से देख सकते हो। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला देखिए सेक्शन ए, आपको करेक्ट अल्टरनेटिव चुनना है। पहला क्वेश्चन है for the last two years where did all the bad news come from. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा द बुलेटिन बोर्ड। उसके बाद देखिए the rag picker have no identity but they have ration cards. तीसरा देखिए water in the pool had a dirty yellow tinge. Next जो क्वेश्चन है जिसका सही जवाब होगा वो आप देख सकते हो, the rat trap peddler spent most of his Christmas evening sleeping. अगला क्वेश्चन है what amount of repayment did the big planters think Gandhi ji would demand. तो इसका ऑप्शन सही होगा वो होगा रीपेमेंट इन फुल। आगे देखिए who was the heading the makeup department. तो पहला बंग, पहले बंगाली था और बाद में इसको एक महाराष्ट्रियन ने यानी सफलतापूर्वक चलाया था। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है what satisfied Umberto's taste for narration. तो इसका सही जवाब हो जाएगा नॉवेल्स। उसके बाद देखिए the poetess soon put that thought out of her mind and looked out of the window. ये my mother eight sixty six से ली गई है। अगला देखिए ये अगली पोइम से ली गई है Shakespeare is wicked because he tempts the children. तो ये नौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप में थे। स्टूडेंट्स इस तरह के क्वेश्चन आपको एनुअल एग्जाम में नहीं मिलेंगे, केवल सिक्स क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे विस्ताज बुक से, वो भी। अब आगे देखिए students, combine the sentence using the word given in brackets. Bracket में जो वर्ड दे रखा है इनसे आपको सेंटेंस को कंबाइन करना है। बहुत ईजी आया है क्लोज से ये, तो आपको कुछ नहीं करना है, वेहन का यूज दो सेंटेंस के बीच में आपको लिख देना है। तो कैसे हो जाएगा sentence, my brother help me when I was in danger. तो वेन कहाँ लग जाएगा, दो सेंटेंस के बीच लग जाएगा। दूसरा भी बहुत इजी है, he is poor yet he is honest. तो यहाँ पे दोनों सेंटेंस के बीच में एक सेंटेंस के बीच येट लग जाएगा और एक के बीच वेन लग जाएगा। कुछ भी आपको हटाना नहीं है, कुछ भी चेंज नहीं करना है। अब अगला देखिए, जो सिंथेसिस थे बहुत ही शानदार, इसमें Risa plays hockey as well as cricket, कि रिसा है वो कि उतना ही अच्छा खेलती है जितना कि वह क्रिकेट। तो दोनों रिक्त स्थान में क्या आएगा, एज एज आएगा, ठीक है। अगला देखिए, I was too tired to walk any further. तो इसका सही जवाब क्या होगा, टू टू हो जाएगा, लास्ट ही लास्ट वाला जो ऑप्शन देख रहे हो वो। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स, प्लीज, प्लीज के बाद टेक ओवर नहीं आएगा स्टूडेंट्स, गलती से टेक ओवर लग गया है यहाँ पे। आपको क्या करना है, टेक ऑफ। क्या करना है कि प्लीज़ टेक ऑफ, कि आप क्या कीजिए, टेक ऑफ कीजिए, उतारिए your shoes before your, before you enter the temple. तो यहाँ पे क्या आएगा, ये आएगा टेक ऑफ। राइट उत्तर क्या हो जाएगा, टेक ऑफ। तो ये आपको टेक ऑफ करना है, गलती से इसमें टेक ओवर लग गया है, टेक ऑफ सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगले में देखिए you should the syllabus many a times before your final examination. तो स्टूडेंट्स हाफ ईयरली एग्जाम में क्वेश्चन भी सही ढंग से नहीं पूछा गया है, ब्रैकेट में आपको फ्रेजल वर्ब देनी चाहिए थी, लेकिन दो ऑप्शन नहीं दिया यहाँ पे, ऐसे ही यानी कि जैसे नींद में पेपर बनाया है ऐसे पेपर बना दिया है। तो आपको एनुअल एग्जाम में दो फ्रेजल वर्ब मिलेगी, उनमें से एक लिखनी होगी। तो यहाँ पे जो सूटेबल फ्रेजल वर्ब है वो आएगी कैरी थ्रू, कि आपको अपना सिलेबस है वो समाप्त कर देना चाहिए आपके यानी कि फाइनल एग्जाम से पहले, कैरी थ्रू आएगा इसमें। अगला देखिए, Ricky will have completed his task by Friday, क्या आएगा, बाई आएगा। उसके बाद देखिए the police officer is at the station, क्या आएगा, एट द स्टेशन आएगा। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये रहेगा। अब आगे देखिए पांचवा क्वेश्चन है, अनसीन पैसेज था। इसके अंदर देखिए और तो आप मिला करके कर ही लोगे, लेकिन लास्ट वाला जो है इसमें दो चीज़ पूछा गया है। एक तो देखिए पांचवा जो आप देख रहे हो, एक तो नेगलेक्ट को क्या कहेंगे, नेगलेक्ट का तो आपको सिमिलर वर्ड लिखना है, और एक रिफ्रेशिंग का आपको क्या करना है, ऑटोनिम लिख रखा है यहाँ पे, एंटोनिम्स यानी कि लिख, लिखना था। तो रिफ्रेशिंग का जो एंटोनिम होगा, रिफ्रेशिंग का मतलब तनाव, नहीं सॉरी ताज़ा, और यहाँ पे प्रेशर इसका सूटेबल रहेगा। क्या रहेगा इसका एंटोनिम रिफ्रेशिंग का, यानी कि डिप्रेशन आ जाए या प्रेशर आ जाए, दबाव, ये क्या रहेगा इसका एंटोनिम हो जाएगा। निगलेक्ट का बहुत शानदार आया है, ये निगलेक्ट का यानी कि यहाँ पे जो आया है इग्नोर करना, तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो निगलेक्ट का सेम एज वर्ड क्या हो जाएगा, इग्नोर हो जाएगा। तो ये दोनों सेम एज वर्ड मैंने बता दिए। उसके बाद देखिए अगला है वो भी अनसीन पैसेज है, इसके अंदर सेम एज वर्ड नहीं पूछा है तो आपको ये करना था, आपने कर दिया होगा। अब क्वेश्चन देखिए, जो चैप्टर करवाए हैं उनसे बहुत ही शानदार क्वेश्चन आए हैं। हालांकि इसमें एक एक नंबर का दिया गया है, आपके एग्जाम में एक एक नंबर का नहीं आएगा। तो who was the crown prince brought up by, crown prince का यानी कि ब्रोटअप किसके द्वारा किया गया, एक इंग्लिश नैनी के द्वारा। उस ग्रास का नाम लिखिए जो अंटार्कटिका के अंदर न्यूरिश करता है, वो फाइटोप्लैंक्टन ग्रास था, समुद्री घास। अब डॉक्टर सदाऊ, ये चैप्टर अभी अपन ने यानी किया नहीं, और ये लैम्प वाला भी दो चैप्टर रह गए थे, इनसे एक एक नंबर के आगे। आगे मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, पहला बेल क्यों टेप हुआ, तो देखिए ये मैंने क्वेश्चन आपको करवा दिया था ऑलरेडी। तो अब आगे और भी क्वेश्चन आप देख सकते हो, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आए हैं। कोई पेपर बहुत ही आसान बोल सकते हैं अपन, कोई हार्ड नहीं था लेवल इसका। आप देख सकते हो एक दो चैप्टर जो अपने रह गए थे उनकी बात करें तो उनसे भी यानी कि क्वेश्चन है वो इजी पूछा गया है। कई क्लासों में मैंने ये चैप्टर करवा दिया है तो वो आसानी से कर सकते हैं, लेकिन एक दो क्लास में ये दो चैप्टर रह गए थे तो उनसे पूछ लिया गया है, तो उनके थोड़ी सी दिक्कत हुई होगी। अब आगे देखिए, आप देख सकते हो ये सारे क्वेश्चन जो मैं करवा चुका हूँ आप अच्छे से करके आ गए होंगे। तो देखिए बड़े क्वेश्चन हो चाहे छोटे क्वेश्चन हो, लगभग अपन ने क्लास में कर लिया था। अब देखिए नोटिस सेक्शन डी में देखिए, ये नोटिस मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ, एजुकेशनल टूर का नोटिस आया था। और देखिए आपको अपनी ओल्ड कार बेचनी है, तो ये व्हीकल यानी कि सेल का ये मैं ओल्ड कार वाला सेम टू सेम ऐसा करवा चुका था। उसके बाद देखिए Gramin Olympic held in the village Ramsar, तो यहाँ पे ग्रामीण ओलंपिक है वो रामसर के अंदर, तो ये भी स्टूडेंट्स याद कीजिए, मैं आपको रिपोर्ट करवा चुका हूँ। हालांकि ग्रामीण ओलंपिक नहीं करवाया था मैंने, मैंने डिस्ट्रिक्ट लेवल, अ, कबड्डी टूर्नामेंट या एथलेटिक टूर्नामेंट ऐसे ऐसे करवाया था। तो सेम वो ही चीज़ करनी है आपको। टाइटल क्या हो जाएगा, ग्रामीण ओलंपिक हो जाएगा, और बाकी मैंने करवाया था आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल फुटबॉल टूर्नामेंट या कबड्डी टूर्नामेंट ऐसे ऐसे करवाया था और ट्रांसलेशन वाला ऑप्शन में था। अब देखिए, अब ये जॉब के लिए यानी कि एप्लीकेशन आ गया जो आप देख सकते हो, ये आपको करवाई थी। और ये देखिए लास्ट में ऑप्शन में प्लेसिंग एंड ऑर्डर जो मैं आपको करवा चुका हूँ। तो लगभग एक दो चैप्टर जो अपन से रह गए थे हाफ ईयरली एग्जाम से पहले, उनको छोड़ करके बाकी जो भी मैंने करवाया था वो सारे क्वेश्चंस इसके अंदर देखने को मिला। उम्मीद है आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।